केंद्र सरकार ने बृहस्पतिवार को सोशल मीडिया और OTT प्लेटफॉर्म को लेकर कोड ऑफ एथिक्स और रेगुलेशन जारी किए हैं। केंद्र सरकार ने social media platform, digital media और OTT प्लेटफॉर्म को इन नियमों का अनुपालन करने की बात कही है। सरकार ने कहा है कि यदि इन नियमों को अनुपालन नहीं किया गया तो सरकार उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेगी। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने कहा है कि डिजिटल मीडिया या किसी को भी अफवाह और झूठ फैलाने का नहीं है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवांशु और आप देख रहे हैं pariharsoft। तो आज मैं बात करूंगा कि कौन से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की जो नई गाइडलाइंस जारी की गई है वो कौन-कौन सी गाइडलाइंस है और OTT प्लेटफॉर्म को लेकर सरकार ने कौन सी गाइडलाइन जारी की है और किन गाइडलाइंस का अब और किन नियमों के तहत अब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को फिल्टराइज्ड तरीके से यूज किया जाएगा। तो बढ़ते हैं जो नए नियम्स और गाइडलाइंस आई हैं उनकी ओर। तो सबसे पहली जो नियम्स और गाइडलाइंस है वो है कि सोशल मीडिया को अब दो श्रेणियों में बांट दिया गया है। एक होगी जो इंटरमीडिएट और दूसरी होगी सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया इंटरमीडिएट। अब देखिए, सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया इंटरमीडिएट पर अतिरिक्त कर्तव्य हैं। सरकार जल्द इनके लिए यूजर संख्या की का नोटिफिकेशन जारी करेगा कि कितने यूजर इन प्लेटफॉर्म पे रह सकते हैं। उसके बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को एक शिकायत निवारण तंत्र रखना होगा कि जैसे आपका कोई भी यदि आपको शिकायत आती है तो उसे आपको 24 घंटे में सॉल्व करना होगा। शिकायतों का निपटारा करने वाले ऑफिसर का नाम भी रखना होगा। शिकायतों यदि आपके पास शिकायत आती है तो उन्हें 24 घंटे में शिकायत का रजिस्ट्रेशन करना होगा और 15 दिन के अंदर उन शिकायतों को सॉल्व करना होगा। उसके बाद सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया को चीफ कंप्लायंस अधिकारी की नियुक्ति करनी होगी। वह भारत में ही रहेगा, वह नियमों के अनुपालन का जिम्मेदार होगा। उसके बाद जो है एक नोडल कॉन्ट्रैक्ट पर्सन की भी नियुक्ति करनी होगी, वह भी भारत में रहेगा और वह ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कानून लागू कराने वाली एजेंसियों के साथ समन्वय रख। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को रजिस्टर्ड ग्रीवांस ऑफिसर भी नियुक्ति करनी होगी। सोशल मीडिया कंपनी को मंथली कंप्लायंस रिपोर्ट पब्लिश करनी होगी। इसमें शिकायतों की संख्या, उस पर क्या कार्रवाई हुई, हुई और उसका क्या निपटारा हुआ, इन सब की जानकारी देनी होगी। हाल ही में हुए यहाँ पे OTT प्लेटफॉर्म यदि मैं बात करूँ प्राइम वीडियो की, तो जहाँ पे तांडव को लेकर जो इतना बड़ा बवाल उठा, उसमें यहाँ पे सीधे-सीधे कहा गया है कि आपको अब यहाँ पे अपने OTT प्लेटफॉर्म के कोई भी सेंसिटिव कंटेंट अपलोड नहीं करना है। उसके बाद सोशल मीडिया कंपनी को मंथली कंप्लायंस रिपोर्ट भी पब्लिश करनी होगी और यूजर की प्रतिष्ठा से जुड़ी शिकायतें, विशेषकर महिलाओं की गरिमा से जुड़े मामले जैसे प्राइवेट पार्ट्स की तस्वीर, न्यूडिटी, सेक्सुअल एक्ट के शिकायत के बाद 24 घंटे के भीतर कंटेंट हटाना होगा। तो यदि कोई भी कंटेंट अपलोड होता है जो यहाँ पे महिलाओं के रिगार्डिंग है तो वहाँ पे 24 घंटे के भीतर सोशल मीडिया को वहाँ से बाहर करना होगा। उसके बाद टीवी के सेल्फ रेगुलेशन की तर्ज पर OTT प्लेटफॉर्म का सेल्फ रेगुलेशन करना होगा। तो मैं जिस प्रकार से यहाँ पे टीवी और मूवीज के लिए यहाँ पे सेंसर बोर्ड है, वैसे एक सेंसर बोर्ड होगा जो OTT प्लेटफॉर्म में आने वाली वेब सीरीज को सेंस करेगा। उसके बाद सेंसर बोर्ड से पास होने के बाद ही वो वेब सीरीज को अपलोड किया जाएगा। यहाँ पे OTT प्लेटफॉर्म को खुद से क्लासिफिकेशन करना होगा, तेरह से ऊपर सोलह प्लस या एडल्ट कैटेगरी, इनके लिए सेंसर बोर्ड का एथिक्स कोड कॉमन होगा। कोर्ट के आदेश और सरकार द्वारा पूछे जाने पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को शरारती कंटेंट का ओरिजिनेटर बताना होगा। तो मीन्स यहाँ पे जो वैसे कंटेंट अपलोड हो रहे हैं वह कंटेंट कहाँ से आए हैं, पहला कंटेंट कहाँ से ओरिजिन हुआ है, इन सब बातों का ध्यान रखना होगा। तो क्या यहाँ पे OTT प्लेटफॉर्म जनता का मनोरंजन के नाम पर केवल गंदी बातें और गंदी चीजें ही परोसी जा रही हैं, क्या कुछ ऐसा है, या कि OTT प्लेटफॉर्म सिर्फ एक इंटरटेनमेंट का जरिया है, या कि सोशल मीडिया जहां पे आप दिन रात चैट करते रहते हैं। ये देखने वाली आने वाली टाइम पे बात है कि अब सोशल मीडिया पे जो इस तरह के रूल्स और रिस्ट्रिक्शन आए हैं उनको गवर्नमेंट किस तरह से पालन करता है और किस तरह से गवर्नमेंट सामने आपको दिखाता है कि किन चीज़ों को अब आपको देखना है, वो भी अब गवर्नमेंट डिसाइड करेगा। तो इन चीज़ों पे थोड़ा सा फिल्टराइजेशन होगा, चीज़ों जो चीज़ें बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ती जा रही हैं, चाहे मैं OTT प्लेटफॉर्म की बात करूँ या आपके सोशल मीडिया की बात करूं, सोशल मीडिया में बहुत सारे पेजेस हैं, बहुत सारे ऐसे यहाँ पे सोशल मीडिया पे चैनल्स हैं जो यहाँ पे इन चीज़ों का वायलेशन कर रहे हैं। यदि OTT प्लेटफॉर्म की मैं बात करूं तो कुछ ऐसे OTT प्लेटफॉर्म है जो half semi nude OTT platform में उनमें वीडियो बनते हैं, तो ऐसे चैनल्स अब ऐसे OTT प्लेटफॉर्म अब इन सरकार की इन चीज़ों पे नज़र रहेगी। तो ये जो OTT प्लेटफॉर्म और सोशल मीडिया को लेके जो नया रूल्स और रेगुलेशन आई है, मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। तो मैंने कोशिश की है कि पूरी तरह से आपको समझाने का। उसके बाद जो अगला अपडेट आता है आप हमारे चैनल को Subscribe करके रखिएगा, आपको अगला अपडेट मिल जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर लीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।